हे दोस्तों नमस्कार। दोस्तों अगर आप लोग एम्स नॉर्सेट या आप लोग किसी भी नर्सिंग गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो दोस्तों आप लोगों को जो है mock test जरूर लगाना चाहिए। तो आज हम बात करेंगे टेस्ट बुक mock test के बारे में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे एक नया ऑफर चल रहा है, मेगा सेवर ऑफर, जो कि दोस्तों 9 से लेकर 11 सितंबर 2022 तक चलेगा। इसमें दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त ऑफर है, जो कि इनका Yearly Testbook जो पास है तीन सौ पैंसठ रुपये का जो मिल रहा है। इसमें दोस्तों सफलता की कीमत मात्र एक रुपये पर डे होने वाली है, जिसमें दोस्तों देखिए तीन सौ पैंसठ रुपये में आप लोग जो है टेक्स्ट बुक का Yearly Testbook Pass buy कर सकते हो। लेकिन दोस्तों मेरा यहाँ पे Coupon Code यूज करोगे JB10 तो आपको दोस्तों और भी यहाँ पे टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी कि छत्तीस रुपये और भी आपको यहाँ पे तीन सौ पैंसठ रुपये में दोस्तों डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको mock test लगाने से क्या फ़ायदा मिलेगा, इससे आपकी स्पीड बन जाएगी mock test लगाने से। इसके साथ ही दोस्तों आपके लेवल का पता चलेगा कि किस लेवल पर आप लोग हो और किस सब्जेक्ट में दोस्तों वीक हो, यह आपको पता चलेगा। इससे आप लोग जिस सब्जेक्ट में दोस्तों वीक हो उस सब्जेक्ट पर आप लोग फोकस कर सकते हो। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ पर क्लिक करके टेक्स्ट बुक का आप लोग जो है Yearly Testbook Pass जो है तीन सौ पैंसठ नहीं दोस्तों, आप लोग मेरा Coupon Code यूज करना JB10, आपको थर्टी सिक्स रुपीज़ जो है डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही कम कीमत है, एक रुपये पर डे के हिसाब से आप लोग आइडिया यहाँ पे लगा लो। और यह दोस्तों ऑफर जो है नौ से लेकर ग्यारह सितंबर दो हज़ार बाईस तक वैलिड होगा। तो जल्दी से आप लोग दोस्तों इस ऑफर का लाभ उठाओ। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। हे दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूं। जी हाँ दोस्तों, UP NHM परीक्षा 2022 दोस्तों UP NHM की तरफ से CHO ऑफिसर की भर्ती निकाली गई थी 5505 पदों पर, जिसका दोस्तों एग्जाम जो है फोर सितंबर को हुआ था। उसका भी दोस्तों मैंने वीडियो बना रखा है, जाके आप लोग देख लो। इसके बाद दोस्तों सेवन सितंबर को एग्जाम हुआ था, इसके बारे में यहाँ पे दोस्तों exam review and marks and poll के बारे में अपडेट लेकर आ चुका हूँ। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों का सात सितंबर को एग्जाम हुआ है तो यह वीडियो आप लोगों के लिए है। और दोस्तों अगर आप लोगों का एग्जाम फोर सितंबर को हुआ है तो आप लोग इस वीडियो को देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सात सितंबर Normalization में मार्क्स बढ़ेंगे, कितने मार्क्स बढ़ेंगे इसकी जानकारी आपको देने वाले हैं। और दोस्तों एग्जाम डेट सात सितंबर 2022 का पोल आ चुका है कि किस शिफ्ट के एग्जाम हार्ड थे, इसकी जानकारी देंगे। जी हाँ दोस्तों, शिफ्ट वन टू थ्री किस शिफ्ट के क्वेश्चन हार्ड थे, इसका पोल यहाँ पे दोस्तों पोल का जो रिजल्ट है आ चुका है। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बात करूंगा एग्जाम के बारे में, जैसे कि आपके कितने मार्क्स बढ़ेंगे और किस शिफ्ट के हार्ड क्वेश्चन थे और किस शिफ्ट के मार्क्स ज़्यादा बढ़ेंगे, इन सभी की जानकारी आपको दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों दो दिन एग्जाम था आप लोगों का, फोर्थ सितंबर को एग्ज़ाम था। तो दोस्तों फोर्थ सितंबर को तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ था और इस वीडियो में बात करेंगे फोर्थ सितंबर को कौन सा शिफ्ट हार्ड था, क्लियर है। और इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे सेवन सितंबर के बारे में कि सेवन सितंबर में किस शिफ्ट का दोस्तों हार्ड पेपर था और किस शिफ्ट के यहाँ पे मार्क्स ज़्यादा बढ़ेंगे और कितने मार्क्स यहाँ पे बढ़ने के चांसेज हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बनने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है पूरा वीडियो वॉच करिए। और सबसे पहले हम दोस्तों बात करेंगे सात सितंबर के बारे में। देखिए दोस्तों Normalization जो है आप लोगों के यहाँ पे होने वाले हैं। ये नई अपडेट है कि छः शिफ्ट में दोस्तों आप लोगों का एग्जाम हुआ है, तो Normalization जो है आप लोगों के होने वाले हैं। और दोस्तों Normalization में आपके मार्क्स यहाँ पे बढ़ने वाले हैं क्योंकि बहुत ही हार्ड पेपर यहाँ पे दोस्तों बनाया गया था। अब सबसे हम पहले बात करेंगे सेवन सितंबर का दोस्तों पोल का यहाँ पे अपडेट आ चुका है, तो पोल के बारे में बात करेंगे और इसके बाद दोस्तों बात करेंगे किस शिफ्ट के जो है यहाँ पे क्वेश्चन हार्ड थे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे नर्सिंग इंडिया यूट्यूब चैनल पर जो है हमने दोस्तों पोल किया था। अभी आपने दोस्तों नर्सिंग इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। देखिए दोस्तों नर्सिंग इंडिया यूट्यूब चैनल पर दोस्तों हमने यहाँ पे दो दिन पहले जो है पोल किया था। जी हाँ, पोल यहाँ पे जारी किया था, जिसमें देख सकते हो यहाँ पे UP NHM CHO पद 5505 परीक्षा 2022 एग्जाम डेट 7 सितंबर 2022, किस शिफ्ट का एग्जाम हार्ड था ये दोस्तों हमने यहाँ पे पोल किया था। और इस पोल में दोस्तों अपडेट निकल के आ रहा है, इसी के बेसिस पर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो दोस्तों अभी आप लोग यहाँ पे देखोगे शिफ्ट वन, शिफ्ट टू, शिफ्ट थ्री, जिसमें 955 लोगों ने यहाँ पे दोस्तों पोल किया है। जी हाँ, 955 कैंडिडेट ने यहाँ पे दोस्तों वोट किया है। देख सकते हो 955 लोगों ने दोस्तों यहाँ पे वोट जारी किया है, जिसमें 39 लोगों ने लाइक किया है और 31 यहाँ पे कमेंट्स आए हैं। जिसमें दोस्तों आप लोग पोल यहाँ पे देखोगे तो शिफ्ट वन में जो है 25%, शिफ्ट टू में दोस्तों 24% और शिफ्ट थ्री में दोस्तों 51%, यानी कि 7 सितंबर को दोस्तों जो एग्जाम हुआ था शिफ्ट थर्ड दोस्तों हार्ड आया था। जी हाँ, शिफ्ट थर्ड दोस्तों क्वेश्चन जो है इसके हार्ड आए थे। यहाँ पे 51% बच्चे बोल रहे हैं। इसमें दोस्तों ज़्यादा पोल किया गया, आप लोग देख सकते हैं पोल का जो रिजल्ट आ रहा है यह शिफ्ट थ्री आ रहा है। तो शिफ्ट थ्री वालों के लिए यहाँ पे नई अपडेट है कि आपके मार्क्स जो हैं बढ़ने वाले हैं। शिफ्ट वन शिफ्ट टू की अपेक्षा यहाँ पे आपके मार्क्स दोस्तों ज़्यादा बढ़ेंगे। शिफ्ट थर्ड वालों के लिए ये नई अपडेट है। Normalization में दोस्तों आपके मार्क्स यहाँ पे बढ़ेंगे। ये सात सितंबर 2022 का अपडेट है। शिफ्ट थर्ड दोस्तों यहाँ पे Paper Hard था। शिफ्ट थर्ड दोस्तों पेपर यहाँ पे हार्ड था। आप लोगों ने यहाँ पे पोल किया है, आप लोगों के बेसिस पर मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। क्लियर है ना। अब देखिए दोस्तों कितने मार्क्स बढ़ेंगे, तो लगभग 12 मार्क्स जो है आपके बढ़ने वाले हैं।
एक से लेकर एक मार्क्स, दो मार्क्स, तीन मार्क्स जो भी है, लेकिन अधिकतम आपके बारह मार्क्स दोस्तों बढ़ने वाले हैं। क्लियर है, बारह मार्क्स यहाँ पे दोस्तों आपके बढ़ने वाले हैं। ये आप लोगों के लिए नई अपडेट है। तो सभी की यहाँ पे Normalization में दोस्तों मार्क्स बढ़ेंगे, लेकिन शिफ्ट थर्ड के यहाँ पे मार्क्स ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। शिफ्ट थर्ड के दोस्तों क्योंकि क्वेश्चन पेपर्स यहाँ पे हार्ड बनाए गए थे तो इनके मार्क्स यहाँ पे ज़्यादा बढ़ेंगे। इनके लिए दोस्तों ये नई खुशखबरी है शिफ्ट थर्ड वालों के लिए। क्लियर है ना, क्योंकि देखिए आप लोगों ने यहाँ पे पोल किया तो आप लोगों के ही बेसिस पर मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, कोई मैं अपने बेसिस पर अपने से मैं आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा हूँ। तो ये सात सितंबर शिफ्ट थर्ड यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन पेपर्स हार्ड बनाए गए थे, तो शिफ्ट थर्ड वालों के लिए मैंने आपको अपडेट दे दी है। क्लियर है दोस्तों। इसके बाद हम बात करेंगे फोर सितंबर के बारे में। फोर सितंबर का दोस्तों बता दें तो पोल किया गया था और पोल में जो है लगभग दोस्तों यहाँ पे 45% बच्चों ने बोला था कि सेकंड शिफ्ट का। दोस्तों कमेंट भी बहुत सारे बच्चों ने किया था, पोल भी किया था। और मैं आपको बता दूं फोर सितंबर को दोस्तों सेकंड शिफ्ट का Paper Hard आया था। सेकंड शिफ्ट का दोस्तों Paper Hard आया था। क्लियर है, फोर्थ सितंबर सेकंड शिफ्ट का Paper Hard आया था। तो फोर्थ सितंबर सेकंड शिफ्ट वालों के लिए नई अपडेट है, उनके मार्क्स यहाँ पे Normalization में दोस्तों बढ़ने वाले हैं, ज़्यादा मार्क्स आपके बढ़ेंगे Normalization में। और सेवन सितंबर में दोस्तों शिफ्ट थर्ड के मार्क्स यहाँ पे Normalization में बढ़ने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों Normalization यहाँ पे ये फार्मूला अपनाया गया है, क्योंकि Official Website पर दोस्तों अपडेट किया गया था। मैं आपको नोटिस भी दिखा देता हूँ। बाकी ये दोनों के लिए नई अपडेट है। और कब तक आप लोगों का दोस्तों आंसर की आएगा, मैं आपको बता दूं आंसर के आप लोगों का 12 सितंबर तक 100% आ जाएगा। 12 सितंबर तक दोस्तों 100% आ जाएगा। 7 सितंबर को दोस्तों आप लोगों का एग्जाम हुआ है, तो आप लोग 12 सितंबर, अब 12 सितंबर को नहीं आएगा तो 14 सितंबर से पहले हर हाल में आप लोगों का आंसर के आएगा। 15 सितंबर दोस्तों नहीं लगेगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 15 सितंबर नहीं लगेगा, 14 सितंबर, 12 सितंबर, तो ये 12 से लेकर 14 सितंबर के बीच में आप लोगों के लिए नई अपडेट है। हो सकता है कल भी आप लोगों का यहाँ पे, कल संडे है तो कल बहुत ही कम चांसेज है, लेकिन दोस्तों हाँ 12 सितंबर तक हर हाल में आप लोगों के यहाँ पे आंसर की आएगा। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर आप कन्फ्यूज कर रहे हो, आप लोग एक बार बोल रहे हो 11 सितंबर, 12 सितंबर, 14 सितंबर, लेकिन दोस्तों चार दिन के अंदर आप लोगों का यहाँ पे आंसर की जारी करता है UP NHM CHO। तो सात सितंबर, सात सितंबर को आप लोगों का एग्जाम हुआ है, तो आप लोग ये मान के चलो कि 11 सितंबर, तो 11 सितंबर को आपका संडे है, तो 12 सितंबर, 12 सितंबर को नहीं आएगा तो 13 या 14 को आप लोगों का 100% दोस्तों आ जाएगा। ये आप लोगों के लिए नई अपडेट है। तो दोस्तों कैसा लगा अपडेट जरूर बताइएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।